नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Mumbai Mahanagar में और मैं हूं आपके साथ दीक्षा जलोदिया। उत्तर प्रदेश के बांदा जिले में तैनात एक महिला न्यायिक अधिकारी ने भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ को पत्र लिखकर जिला न्यायाधीश पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया है। साथ ही उसने पत्र लिखकर सीजेआई से सम्मानपूर्वक इच्छा मृत्यु मांगी है। इसके बाद सीजेआई को स्थिति पर इलाहाबाद उच्च न्यायालय प्रशासन से रिपोर्ट की मांग करनी पड़ी। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ। Mumbai Mahanagar में हम बता दें कि महिला जज ने supreme court के चीफ जस्टिस के नाम पर पत्र लिखकर इच्छा मृत्यु की गुहार लगाई। उनका कहना है कि उनके साथ काफी आपत्तिजनक बर्ताव किया गया, जिससे वो काफी आहत हुई हैं। अब वो मरना चाहती हैं, जिसकी उन्हें इजाजत दी जाए। महिला जज ने पत्र में लिखा, मैं इस पत्र को बेहद दर्द और निराशा से लिख रही हूँ। इस लेटर का मेरी कहानी बताने और प्रार्थना करने के अलावा कोई और उद्देश्य नहीं है। मेरे सबसे बड़े अभिभावक यानी सीजेआई मुझे अपना जीवन समाप्त करने की अनुमति दें। मैं बहुत उत्साह और इस विश्वास के साथ न्यायिक सेवा में शामिल हुई थी कि मैं आम लोगों को न्याय दिलाऊंगी। मुझे क्या पता था कि मैं जिस काम के लिए जा रही हूँ वहाँ पर शीघ्र ही मुझे न्याय का भिखारी बना दिया जाएगा। मेरी सर्विस के थोड़े से समय में ही मुझे खुली अदालत में दुर्व्यवहार का दुर्लभ मिला। मेरे साथ सारी हदें जो है वो हद दर्जे तक उत्पीड़न तक किया गया। मेरे साथ बिल्कुल जैसा व्यवहार किया गया। मेरी दूसरों को न्याय दिलाने की आशा थी, लेकिन भला क्या मिला। मैं भारत में काम करने वाली महिलाओं से कहना चाहती हूँ कि वो यौन उत्पीड़न के साथ जीना सीखें। यह हमारे जीवन का सत्य है। पोश यानी यौन उत्पीड़न में महिलाओं का संरक्षण अधिनियम एक्ट में हमें बताया गया सबसे बड़ा झूठ है। कोई हमारी नहीं सुनता, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आप शिकायत करेंगे तो आपको प्रताड़ित किया जाएगा। मैंने फेयर ट्रायल की बात की है। इससे पहले मैंने सितंबर 2022 में हाई कोर्ट को इस मामले के बारे में लिखा था। वहां से कोई भी सुनवाई नहीं हुई। एक जांच के शुरू करने के लिए हमें बहुत मशक्कत करनी पड़ी। हजारों मेल किए गए। छः महीने तक तो जांच शुरू होने में लग गए, जो कि पोश एक्ट के मुताबिक तीन महीने में हो जाना चाहिए था। मैंने हाई कोर्ट के इंटरनल कंप्लीट कमेटी को भी जुलाई 2023 में पत्र लिखा था, लेकिन किसी ने भी ध्यान नहीं दिया। ये आखिरी शब्द वो कहना चाहती है सीजेआई से, अपने अभिभावक से, जो कि महिला जज ने कहे। उनके साथ उत्पीड़न हुआ है, उन्हें शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से प्रताड़ित किया गया है। वो इस हद तक प्रताड़ित की जा चुकी हैं कि उन्हें अब मृत्यु पसंद आ रही है, यानी वो इच्छा मृत्यु मांग रही हैं। ऐसी ही खास खबरों के लिए देखते रहिए Mumbai Mahanagar. नमस्कार।